तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता होगा, अभी मार्केट के अंदर एंड्रॉइड स्मार्ट वॉच का ना एक ट्रेंड सा चल चुका है, जहां पर अभी हाल ही में Fire Boltt ने अपनी एक एंड्रॉइड स्मार्ट वॉच लॉन्च की है जिसका नाम है Fire Boltt Dream। तो आज की इस वीडियो में हम कंपेयर करेंगे इन दोनों एंड्रॉइड स्मार्ट वॉच को। दोनों में ही आप लोग को फोर जी सिम का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, वाईफाई का सपोर्ट भी देखने को मिलता है। इसी के साथ साथ यहाँ पर आप लोग ऐसे काफी सारे एंड्रॉइड वाले एप्लीकेशन यूज कर सकते हो स्मार्ट वॉचेस के अंदर। इसमें से एक अभी हाल ही में लॉन्च हुई है Fire Boltt की तरफ से आने वाली Fire Boltt Dream, और दूसरी है DW88 Ultra। जी हाँ, यहाँ पर आप लोग को एप्पल वॉच अल्ट्रा का लुक एंड डिजाइन देखने को मिलने वाला है। तो चलते हैं फटाफट करते हैं इन दोनों स्मार्ट वॉच को कंपेयर और देखते हैं इन दोनों में से कौन सी स्मार्ट वॉच यहाँ पे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड करती है, किसकी यूआई ज्यादा स्मूथ है, किसमें ज्यादा फीचर्स मिलते हैं, इन सारी चीजों के बारे में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, तो एंड तक आप लोग बने रहना। लेकिन यार वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट भी करना चाहूंगा, चैनल के ऊपर नए हो तो फटाफट सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। सबसे पहले बात करते हैं इन दोनों स्मार्ट वॉच के लुक एंड डिजाइन के बारे में। तो जैसा मैंने आप लोगों को बताया था, DW88 Ultra में आप लोग को एप्पल वॉच अल्ट्रा का डिजाइन देखने को मिलता है। सेम वैसा ही लुक एंड डिजाइन यहाँ पे आपको प्रोवाइड किया गया है। इसी के साथ साथ आपको दोनों ही स्मार्ट वॉचेस में प्रॉपर मेटेलिक फ्रेम प्रोवाइड किया गया है। साइड में दोनों में एक वर्किंग क्राउन देखने को मिल जाएगा, जिसको स्क्रॉल करके आप लोग watch faces, main menu operate कर सकते हो। इसके अलावा नीचे एक पावर बटन देखने को मिल जाएगा, जिसको प्रेस करके आप लोग बैक जा सकते हो। बाकी वॉच के लेफ्ट साइड में दोनों में आपको सिम स्लॉट का ऑप्शन प्रोवाइड किया गया है, जहां पर आप लोग फोर जी सिम को इंसर्ट कर सकते हो दोनों ही स्मार्ट वॉचेस में, और उसको लगाने के बाद यहां पर आप लोग इंटरनेट वगैरह यूज कर सकते हो, कॉलिंग वगैरह भी यहाँ पे आप लोग कर पाओगे। बाकी दोनों के बैक साइड में ग्लास फिनिश का यूज किया गया है। अगर बात करें इसके स्ट्रैप के बारे में, तो यहाँ पर आपको दोनों में ही 44 mm का स्ट्रैप देखने को मिल जाएगा। Fire Boltt Dream में आप लोग को मल्टीपल स्ट्रैप ऑप्शंस मिल जाते हैं, मतलब यहाँ पे आपको टोटल 12 ऑप्शन मिलते हैं स्ट्रैप के अंदर। अलग अलग कलर्स हैं यहाँ पे, अलग अलग डिजाइन भी देखने को मिल जाएंगे। अगर आप लोग लग्जरी लुक के साथ जाना चाहते हो तो यहाँ पर आप लोग को मेटालिक स्ट्रैप भी देखने को मिल जाता है। बाकी DW8 Ultra में आप लोगों को सेम ऐसा ही स्ट्रैप देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पे यहाँ कलर ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे, बट डिजाइन यहाँ पे आपको सेम देखने को मिलेगा। अगर बात करें दोनों स्मार्ट वॉच के ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी के बारे में, तो नो डाउट यार यहाँ पर Fire Boltt Dream की जो बिल्ड क्वालिटी है ज़्यादा स्ट्रॉन्ग निकल के आती है। प्रॉपर मेटल का यूज़ किया गया है। इसी के साथ साथ एक क्लासिक लुक भी आता है स्मार्ट वॉच का। पहनने के बाद भी आपके हाथों में काफ़ी बढ़िया लगती है स्मार्ट वॉच। और अब बात करते हैं इन दोनों स्मार्ट वॉच के सिमिलर फीचर्स के बारे में। सबसे पहले डिस्प्ले की बात कर लेते हैं। दोनों ही स्मार्ट वॉचेस में आप लोग को ऑलमोस्ट 2 इंच की आईपीएस डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। Fire Boltt Dream में 2.20 इंच की डिस्प्ले मिलती है, मतलब ऑलमोस्ट यहाँ पे सेम साइज ही लगा है दोनों स्मार्ट वॉच का मुझे। इसी के साथ साथ आप लोग को Fire Boltt Dream में 320 इंटू थ्री एट्टी सिक्स का पिक्सल भी प्रोवाइड किया गया है, और DW88 Ultra में ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं किया कि यहाँ पे कितना पिक्सल प्रोवाइड किया गया है। और इसी के साथ साथ दोनों में आपको काफी बढ़िया पीक ब्राइटनेस भी मिल जाती है। इन दोनों स्मार्ट वॉच को आप लोग आउटडोर इंडोर कहीं पर भी बेझिझक यूज कर सकते हो। विजिबिलिटी को लेकर कोई भी इशू फेस मैंने नहीं किया है, लेकिन हाँ अगर आप लोग सनलाइट वगैरह में यूज करते हो DW88 Ultra को, तो यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत इशू फेस करने को मिल सकता है विजिबिलिटी में। और ऑफकोर्स दोनों में ही आप लोग को फोर जी सिम सपोर्टेड देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप लोग किसी भी कंपनी का फोर जी सिम इंसर्ट करके उसको आप लोग यूज़ कर सकते हो कॉलिंग के लिए, इंटरनेट यूज़ करने के लिए। इसी के साथ साथ वाईफाई सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। बाकी दोनों ही स्मार्ट वॉचेस में आप लोगों को सोलह जीबी का स्टोरेज प्रोवाइड किया गया, जहां पर आप लोग काफी सारे गाने स्टोर कर सकते हो, एप्लीकेशन वगैरह भी यहाँ पे आप लोग इंस्टॉल कर सकते हो। Fire Boltt वाले यहाँ पे क्लेम कर रहे हैं कि ड्रीम स्मार्ट वॉच में आप लोग थाउजेंड प्लस एप्लीकेशन इंस्टॉल कर सकते हो। इसके अलावा रैम की बात करें तो यहाँ पर DW88 Ultra में वन जीबी का रैम प्रोवाइड किया गया है। वहीं ड्रीम की बात करें तो यहाँ पर आप लोग को टू जीबी रैम प्रोवाइड किया गया है। और ऑफकोर्स दोनों ही स्मार्ट वॉचेस में गूगल प्ले स्टोर का भी सपोर्ट प्रोवाइड किया गया है, जहां पर आप लोग अपनी गूगल आईडी लॉगिन करने के बाद किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हो, चाहे आप लोग गेम इंस्टॉल करो या फिर शॉपिंग एप्लीकेशन हो, मिंत्रा, अजियो, इसके अलावा अमेजॉन एंड फ्लिपकार्ट यहाँ पर आप लोग यूज कर सकते हो। इसी के साथ साथ यहाँ पर आप लोग यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, गूगल वगैरह भी यूज कर पाओगे। इसी के साथ साथ आप लोग दोनों स्मार्ट वॉचेस में गेम्स भी खेल सकते हो, जैसे कि Subway Surfer, Temple Run, Candy Crush. इन दोनों वॉच में आपको मैं गेम की टेस्टिंग भी करके दिखाऊंगा। इसके अलावा ऐसे और भी बहुत सारे छोटे मोटे सिमिलर फीचर्स हैं। अगर मैं सारे फीचर्स यहाँ पे बताने लगूँ तो वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगी। बाकी मेरे अकॉर्डिंग दोनों स्मार्ट वॉचेस में आपको लगभग सिमिलर फीचर्स ही देखने को मिलते हैं। और अब बात करते हैं इन दोनों स्मार्ट वॉच के डिफरेंट फीचर्स के बारे में। तो यार देखो यहाँ पे डिफरेंट फीचर्स में कुछ खास तो नहीं है, लेकिन हाँ इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है, लुक एंड डिजाइन है, वो यहाँ पे काफी डिफरेंट देखने को मिलता है। Fire Boltt Dream के अंदर आप लोगों को एप्पल वॉच सीरीज 8 का डिजाइन देखने को मिलता है, जो कि काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग क्वालिटी के साथ आती है और पहनने के बाद भी काफी क्लासिक लुक निकल के आता है इसका। यहाँ पर आप लोग काफी स्मूथ यूआई प्रोवाइड कर रही है कंपनी और इसके डिस्प्ले की क्वालिटी भी ज्यादा बेटर निकल के आती है। थ्री ट्वेंटी इंटू थ्री एट्टी सिक्स का पिक्सल प्रोवाइड किया गया है, जिसकी वजह से डिस्प्ले क्वालिटी और भी ज्यादा इनहेंस हो जाती है, कहीं से भी पिक्सलेट नहीं होती है। इस वॉच को मैंने आउटडोर में काफी देर तक यूज किया था। यहाँ पर आप लोग खुद भी नोटिस कर पा रहे हो कलर एक्यूरेसी, कंट्रास्ट वगैरह काफी ज्यादा बैलेंस देखने को मिल जाएंगे, कहीं से भी फेडेड कलर देखने को नहीं मिलता है। साथ ही साथ यहाँ पर आप लोग कस्टम वॉच फेस भी लगा सकते हो। और DW88 Ultra के अंदर कहीं भी मेंशन नहीं किया है कि यहाँ पे कितना पिक्सल प्रोवाइड किया गया है। और इसके अलावा Fire Boltt Dream के अंदर कॉर्टेक्स क्वाड कोर का प्रोसेसर प्रोवाइड किया गया है, जिसकी वजह से इसकी जो स्मूथनेस है ना काफी बढ़िया हो जाती है, परफॉर्मेंस वगैरह भी काफी बढ़िया यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको। और साथ ही साथ 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी प्रोवाइड किया गया है, जिसकी वजह से इसके डिस्प्ले की स्मूथनेस और भी ज्यादा बेटर हो जाती है। और DW88 Ultra के अंदर भी आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगा। तो यही थे इसके कुछ सिमिलर और डिफरेंट फीचर्स। एज सच यहाँ पे कोई खास डिफरेंस देखने को नहीं मिला है, बस यहाँ पर आप लोग को लुक एंड डिजाइन थोड़ा सा चेंज देखने को मिलता है। DW88 Ultra में आप लोग को एप्पल वॉच अल्ट्रा का डिजाइन देखने को मिलेगा। वहीं बात करूं Fire Boltt Dream के बारे में तो यहाँ पर आप लोगों को एप्पल वॉच सीरीज 8 का डिजाइन देखने को मिल जाता है। अब बात करें इन दोनों स्मार्ट वॉच के यूआई परफॉर्मेंस के बारे में, तो इन दोनों स्मार्ट वॉच को मैं अच्छे खासे टाइम से यूज कर रहा हूं। अभी भी यहाँ पर आप लोग देख सकते हो स्मूथनेस काफी बढ़िया है दोनों स्मार्ट वॉचेस की, लैग या फिर हैंग जैसा कोई भी इशू फेस करने को नहीं मिलता है। लेकिन हाँ, यहाँ पर स्लाइटली बेटर परफॉर्म करती है Fire Boltt Dream की यूआई। और अब चलते हैं इन दोनों स्मार्ट वॉच में एक बार ऐप को भी चेकआउट कर लेते हैं। और अब एक बार इन दोनों स्मार्ट वॉच में यूट्यूब भी ओपन करके देख लेते हैं और देखते हैं पहले किस में ओपन होता है।
अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना।
और यहाँ पे आपको ब्रांडिंग देखने सबसे पहले बात करें इसके बॉक्स के बारे में, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ऊपर ही बॉक्स के साइड में और बैक साइड में मिल जाती है।
और एक बार इन दोनों स्मार्ट वॉच का साउंड टेस्ट भी कर लेते हैं, क्लिप्स मैं आप लोगों के सामने रख देता हूँ, आप लोग खुद भी जज कर पाओगे।
I was an ordinary boy until I broke the rules. My life destroyed, my life destroyed.
So hope करता हूँ आप लोगों को साउंड क्वालिटी का आइडिया मिल गया होगा। कॉलिंग क्वालिटी भी यहाँ पे काफ़ी बढ़िया है दोनों स्मार्ट वॉचेस की। अब बात करते हैं मेन मुद्दे की, जो कि है बैटरी बैकअप। इन दोनों स्मार्ट वॉचेस में आपको काफ़ी बड़े बड़े एप्लीकेशन यूज़ करने को मिल जाते हैं, मतलब गेम्स खेल सकते हो, सबवे सर्फर, टेम्पल रन, इसके अलावा यूट्यूब, इंस्टाग्राम, व्हाट्सअप, फेसबुक, ये सारे एप्लीकेशन यहाँ पर आप लोग यूज़ कर सकते हो। अगर आप लोग इन दोनों स्मार्ट वॉचेस को एक्सट्रीम लेवल पर यूज़ करते हो तो आप लोग को Fire Boltt Dream के अंदर चार से पाँच घंटे का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा। वहीं बात करें DW88 Ultra के बारे में, तो यहाँ पर आप लोग को दो से तीन घंटे का ही बैटरी बैकअप देखने को मिलने वाला है। बाकी अगर आप लोग दोनों स्मार्ट वॉचेस को नॉर्मली यूज़ करते हो, मतलब कि नोटिफिकेशन वगैरह चेकआउट करने के लिए, तो आपको आराम से तीन से चार दिन का बैटरी लाइफ देखने को मिल जाएगा। और एक सवाल जो काफी सारे लोग पूछ रहे हैं कमेंट में आकर, अगर हम इन दोनों स्मार्ट वॉच में सिम इंसर्ट नहीं करते तो क्या हम कॉलिंग यहाँ पर यूज कर पाएंगे या फिर नहीं? तो देखो यार, यहाँ पर ऐसा कोई भी फीचर्स प्रोवाइड नहीं किया गया है, मतलब दोनों स्मार्ट वॉच में ऐसा कोई भी ऐप नहीं है जिसके थ्रू आप लोग फोन को कनेक्ट कर सको वॉच के साथ। तो हाँ, यहाँ पर आप लोग विदाउट सिम कॉलिंग नहीं कर पाओगे दोनों में से किसी भी स्मार्ट वॉच में। लेकिन दोनों स्मार्ट वॉचेस में आप लोग वाईफाई कनेक्ट करके इंटरनेट वगैरह यूज कर सकते हो। कॉलिंग के लिए आप लोग यहाँ पे सिम इंसर्ट करना पड़ेगा। अब आते हैं फाइनली कंक्लूजन पे और बात करते हैं आप लोग को इन दोनों एंड्रॉइड स्मार्ट वॉच में से कौन सी स्मार्ट वॉच कंसीडर करनी चाहिए, कौन सी स्मार्ट वॉच ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड करती है और किसकी यूआई ज़्यादा बेटर निकल के आई है। तो ये आप लोगों ने वीडियो में खुद भी देख लिया है कौन सी स्मार्ट वॉच ज़्यादा बेटर परफॉर्म करती है यूआई के मामले में। इसके अलावा यहाँ पर आप लोग को Fire Boltt Dream के अंदर प्रोसेसर भी प्रोवाइड किया गया है जो कि DW88 Ultra के अंदर कहीं पर भी मेंशन नहीं किया गया है। और इसी के साथ साथ इसका लुक एंड डिजाइन भी काफी बढ़िया निकल के आता है। दोनों स्मार्ट वॉच का जो प्राइस है ना, ऑलमोस्ट यहाँ पे आपको सेम ही देखने को मिलता है। अगर आप लोग Fire Boltt Dream Smartwatch Flipkart से परचेस करते हो तो वहां पर आप लोग सुपर कॉइन्स यूज करने के बाद इस स्मार्ट वॉच को फिफ्टी फाइव हंड्रेड रुपीज में परचेस कर सकते हो। बाकी अगर आप लोग के पास एक्सिस बैंक का क्रेडिट कार्ड है तो उसको यूज करने के बाद आप लोग को Fire Boltt Dream Smartwatch fifty two hundred rupees में भी मिल जाएगी। बाकी DW88 Ultra भी आप लोग को पाँच हजार से पचपन सौ रुपए तक की देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर आप लोग खुद भी डिसाइड कर सकते हो कौन सी स्मार्ट वॉच आप लोगों के लिए बेस्ट रहने वाली है।
अगर आप लोग मेरा ओपिनियन जानना चाहते हो तो मैंने यहाँ पे तीन चीज़ें नोटिस की है जो कि Fire Boltt Dream को यहाँ पे विनर बना देती है। सबसे पहली इसकी डिस्प्ले क्वालिटी, दूसरी इसकी यूआई, यहाँ पर आप लोगों को काफ़ी स्मूथ मक्खन यूआई प्रोवाइड करती है कंपनी, और इसी के साथ साथ कॉर्टेक्स क्वाड कोर का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जिसकी वजह से इसकी जो स्मूथनेस है और ज़्यादा बेटर निकल के आती है। बाकी मैंने वीडियो में सारी चीज़ें आप लोगों को टेस्ट करके दिखा दिया है, कौन सी स्मार्ट वॉच की यूआई ज़्यादा बेटर है, कौन सी स्मार्ट वॉच आप लोगों के लिए बेस्ट रहने वाली है, आप लोग खुद भी डिसाइड कर सकते हो। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया, जाकर चेकआउट कर सकते हो। तो बस आज के लिए इतना ही। मैं उम्मीद करूंगा आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो फटाफट वीडियो को लाइक कर देना, चैनल के ऊपर नए हो तो सब्सक्राइब करके जाना। मैं मिलूंगा आप लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।